India tourism top 10 must visit places in Delhi. 10. Rail museum. Chanakyapuri के आसपास के क्षेत्र में स्थित रेल संग्रहालय का उद्देश्य भारत की 163 वर्ष पुरानी रेलवे विरासत को संरक्षित करना है। संग्रहालय 10 एकड़ भूमि में फैला है और कुछ शानदार रेलवे यादगार घर हैं। 1 फरवरी 1977 को स्थापित रेल संग्रहालय में भारतीय रेलवे के लगभग 100 वास्तविक आकार के काम करने वाले और स्थिर प्राचीन वस्तुएं, फर्नीचर का एक रोमांचक संग्रह है। कुछ डमी नमूना वयस्कों और बच्चों दोनों को सवारी प्रदान करते हैं। विशाल आउटडोर के अलावा जो बहुत प्रसिद्ध फेरी क्वीन का घर है, सबसे पुराना काम कर रहे स्टीम लोकोमोटिव। अब संग्रहालय ने 3D virtual train की सवारी, स्टीम लोको उत्तेजक और एक इंडोर गैलरी की भी सुविधा प्रदान की है। प्रदर्शनियों से सटे सूचनात्मक टैबलेट यात्रा को और अधिक सार्थक बनाता है। संग्रहालय के समीप एक इमारत है जो रेल के इतिहास में सुनहरी यातनों की कुछ खूबसूरत तस्वीरों को दिखाती है। बैठने के आसपास कुछ लघु मॉडल हैं, जिनमें से सभी को फोटो खिंचवाने की मनाही है। इसमें 200 लोगों के बैठने की क्षमता वाला एक सभागार भी है, जहां कभी कभार कार्यशालाएं आयोजित की जाती हैं और वृत्तचित्रों का प्रदर्शन किया जाता है। 9. Lotus Temple. इस इमारत की शानदार संरचना एक शानदार सफेद पंखुड़ी वाले कमल के रूप में सामने आती है। यह मंदिर सर्वशक्तिमान की एकता का प्रचार करना चाहता है और उनकी राष्ट्रीयता, धर्म, नस्ल या लिंग की परवाह किए बिना सभी के लिए खुला है। Lotus Temple दुनिया भर में मौजूद 7 बहाई हाउस ऑफ वर्शिप में से एक है। जैसे ही आप मंदिर के परिसर में प्रवेश करते हैं, आप एक आकर्षक प्रवेश द्वार, सुंदर फूलों के बागानों और शानदार फूलों का सामना करते हैं। मंदिर के दरवाजे तक जाने वाले रास्ते हरे भरे झाड़ियों से भरे हुए हैं और शांति की भावना बुदबुदाती भीड़ के बावजूद वातावरण को निहारती है। एक बार अंदर जाने के बाद मंत्रमुग्ध करने वाली वास्तुकला आपको एक आत्मनिरीक्षण चुप्पी में ले जाएगी। आप किसी भी धर्म के धार्मिक ग्रंथों को पढ़ सकते हैं और उसका जाप कर सकते हैं और मंदिर परिसर में बिना किसी अवरोध के धार्मिक ग्रंथों का संगीत गायन किया जा सकता है। मंदिर कमल के फूल के आकार में ग्रीक सफेद संगमरमर से बना है। कमल को प्रतीक के रूप में चुना गया क्योंकि यह जैन धर्म, बौद्ध, हिंदू और इस्लाम जैसे धर्मों के लिए आम था। यह संरचना दो मुख्य खड़े संगमरमर से बनी पंखुड़ियों से बनी है, जो 3 से 9 भुजाओं के रूप में व्यवस्थित है। Lotus Temple के 9 दरवाजे एक केंद्रीय हॉल में खुले हैं, जिसमें 2500 लोगों को रखने की क्षमता है। मंदिर को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि विशाल प्रार्थना कक्ष को प्रकाश देने के लिए किसी बाहरी प्रकाश की आवश्यकता नहीं है। इसके 9 आसपास के तालाबों और उद्यानों के साथ Lotus Temple की संपत्ति 26 एकड़ में फैली हुई है। Lotus Temple को आगे बढ़ाने में रुचि रखने वाले लोगों को कोर गतिविधियां। 1. बच्चों की कक्षाएं उदारता, न्याय, दया, एकता, साहस, सच्चाई, ईश्वर पर निर्भरता और मानवता की सेवा के लिए बहावी शिक्षाओं के माध्यम से मूल्यों का अनुकरण करना है। 2. जूनियर युवा वर्ग 11-14 वर्ष के बच्चों में आध्यात्मिक और बौद्धिक क्षमता विकसित करना चाहते हैं। 3. भक्ति संबंधी बैठकें समुदाय के भीतर एक प्यार और सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने के उद्देश्य से होती हैं। 4. स्टडी सर्कल बाहरी लेखन, प्रार्थना, जीवन और मृत्यु का व्यापक अध्ययन करने के उद्देश्य से है और इसलिए लोगों में आध्यात्मिक चेतना पैदा करते हैं। 8. Qutub Minar. Qutub Minar दुनिया का सबसे ऊंचा और Delhi का दूसरा सबसे बड़ा स्मारक है। यह मेहरौली में स्थित है। Qutub Minar के अलावा कुतुब कॉम्प्लेक्स में आपको लोहे के स्तंभ और अलाई दरवाजा की तरह कई अन्य प्राचीन संरचनाएं हैं। अविश्वसनीय Qutub Minar 240 फीट की ऊंचाई तक चढ़ता है। आधार पर 14.3 मीटर और शीर्ष पर 2.7 मीटर के व्यास के साथ।
379 सीढ़ियों वाले सर्पिल सीढ़ी स्मारक के शीर्ष पर एक ले जाता है। यह जमीनी स्तर से 65 मीटर ऊपर से थोड़ा झुकता है। 5 मंजिला इमारत को लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर से बनाया गया है। हर मंजिल मीनार के चारों ओर एक घुमावदार बालकनी है और कॉबल्स द्वारा समर्थित है। पहले 3 मंजिला लाल पत्थर से बने हैं और अपेक्षाकृत हल्के हैं। चौथा एक सफेद है, जैसा कि यह संगमरमर से बना है। आखिरी मंजिल बलुआ पत्थर से बनी है। फारस, अरबी और नागरी पात्रों के अन्य शिलालेखों के साथ कुरान से छंद को मीनार पर उकेरा जा सकता है। 7. लाल किला। शहर के केंद्र में स्थित यह मुगल वंश के सम्राटों का मुख्य निवास था। वास्तुकला का यह थोपा हुआ टुकड़ा इसकी अभेद्य लाल बलुआ पत्थर की दीवारों से इसका नाम प्राप्त करता है। प्रदर्शन पर कीमती कलाकृतियों का वर्गीकरण है। हर साल भारतीय प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर यहाँ राष्ट्रीय ध्वज फहराते हैं। यह 2 किलोमीटर की परिधि की दीवार से घिरा हुआ है, जो एक प्रभावी रक्षात्मक उपाय के रूप में काम करता है। किले की संरचना अष्टकोणीय है और इसमें कई द्वार हैं, जिनमें प्रमुख हैं लाहौरी, अजमेरी, कश्मीरी, मोरी, तुर्कमान और Delhi द्वार। लाल किला अपने परिसर के अंदर कई संरचनाएं रखता है। इन सभी में सबसे अच्छी तरह से ज्ञात दीवान आम, दीवान खास, मोती मस्जिद और नाहर ए वशिष्ठ स्वर्ग की धारा है। दीवान आम, जिसे public hall of public audience के नाम से भी जाना जाता है, एक आयताकार हॉल है जिसमें 3 मेहराब हैं, जिसमें 9 मेहराब हैं। मूल रूप से पूर्वी जल सीमा के साथ 6 संगमरमर महल थे। एक जल चैनल, जिसे नाहर ए बिहिश्त स्ट्रीम ऑफ पैराडाइज कहा जाता है, इसके माध्यम से चलता है, जिसमें एक केंद्रीय संगमरमर बेसिन के साथ लगे हाथी दांत का फव्वारा है। मुमताज महल में अब Delhi किला संग्रहालय है। दीवान खास हॉल ऑफ प्राइवेट ऑडियंस एक सुंदर ढंग से सजा हुआ स्तंभ है, जिसमें उत्कीर्ण मेहराबों द्वारा समर्थित एक सपाट छत है। मयूर सिंहासन को नादिर शाह द्वारा छीन लिए जाने से पहले यहाँ रखने के लिए कहा जाता है। हमाम बाथ में गलियारों द्वारा विभाजित 3 प्रमुख खंड हैं। पूरा आंतरिक और फर्श संगमरमर और रंगीन पत्थरों से जड़ा हुआ है। मोती मस्जिद पल मस्जिद, जिसे बाद में औरंगजेब द्वारा जोड़ा गया था, हम्मन के पश्चिम में है। हयात बख्श बाग के केंद्र में टैंक के बीच में लाल पत्थर के मंडप को जफर महल कहा जाता है और बहादुर शाह द्वितीय द्वारा लगभग 1842 में बनाया गया था। 6. Jama Masjid. मध्य Delhi की भीड़ और अराजकता के बीच सबसे बड़ी मस्जिद की शांति और शांति है। मस्जिद में जहां नुमा या Jama Masjid जैसा कि आमतौर पर जाना जाता है, का अर्थ है वर्ल्ड रिफ्लेक्टिंग मस्जिद। मस्जिद ईद के पावन अवसर पर प्रत्येक वर्ष हजारों श्रद्धालुओं को सुबह की नमाज अदा करने के लिए आयोजित करता है। आंगन में 25,000 लोगों की क्षमता के साथ Jama Masjid यकीनन देश की सबसे बड़ी मस्जिद है। दुर्भाग्य से नमाज के दौरान गैर मुस्लिमों को मस्जिद के अंदर जाने की अनुमति नहीं है। Jama Masjid Delhi के पुराने हिस्से में स्थित है, जिसे अब चांदनी चौक कहा जाता है और यह खूबसूरत मुगल संरचनाओं से घिरा हुआ है। 5,000 श्रमिकों और 6 साल 1650-1656 को पूरा करने में उस समय 1 लाख रुपए की बड़ी निर्माण लागत लगी। प्रवेश द्वार तक पहुंचने के लिए 121 सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। विशाल केंद्रीय गुंबद इस्लामी वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। 1857 के विद्रोह के दौरान मस्जिद के दक्षिणी छोर के पास एक मदरसा को नष्ट कर दिया गया था और मस्जिद को विध्वंस के इरादे से जब्त कर लिया गया था, लेकिन ब्रिटिश सरकार को भारी विरोध और विरोध के कारण पीछे हटना पड़ा। यह लगभग आगरा में मोती मस्जिद की प्रतिकृति है। Jama Masjid 3 गेटवे, 4 टॉवर और 2 मीनारों के साथ लगभग 1200 वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैली हुई है, जो 40 मीटर ऊंची है। बलुआ पत्थर और सफेद संगमरमर से निर्मित यह स्थापत्य कृति पैगंबर मोहम्मद के लाल दाढ़ी के बाल, उनके जूते और पैर के निशान के साथ महत्वपूर्ण इस्लामिक अवशेषों के साथ एक पुरानी संरचना है, जो अंदर एक हिरण पर एक पुरानी कुरान की प्रतिलिपि के साथ है। पवित्र शहर मक्का की ओर पश्चिम की ओर मुख करके यह भव्य और प्रभावशाली मस्जिद 5 किलोमीटर की दूरी से दिखाई देती है।
संरचनाओं को मेहराब, दीवार के नीचे, गुंबदों के नीचे, स्तंभों और फर्श पर भव्य उपयोग के साथ पुष्प डिजाइनों से सजाया गया है। 30 फीट ऊंचे लाल बलुआ पत्थर के पोर्च पर लंबा खड़ा Jama Masjid के केंद्र में एक विशाल मेहराब है जो आपको the guide शब्दों के साथ स्वागत करता है। छत 3 काले और सफेद संगमरमर के गुंबदों को 40 मीटर ऊंचे मीनारों के जोड़े से घिरा हुआ है। प्रत्येक मीनार एक 130 कदम की चढ़ाई है, लेकिन केवल दक्षिणी द्वार मामूली शुल्क के लिए जनता के लिए खुला है। Jama Masjid का पूर्वी द्वार था 35 कदम और शुरू में मुगल सम्राटों के लिए और फिर बाद में ब्रिटिश शासन के दौरान भारत के शाही आगंतुकों और वायसराय के लिए एक आरक्षित प्रवेश द्वार के रूप में इस्तेमाल किया गया था। यह अष्टकोणीय है और छत को छत्ते की नक्काशी से सजाया गया है। गेट 15.4 मीटर ऊंचा है और इसमें 3 मेहराबों के साथ एक विशाल उद्घाटन है। गेट के दूसरों तरफ एक अनुमानित बालकनी भी है। उत्तरी द्वार के 39 चरण हैं और शुरू में यह रईसों के लिए था। 33 चरणों वाला दक्षिणी द्वार आम जनता के लिए सुलभ एकमात्र द्वार था। उत्तरी और दक्षिणी द्वार आकार में छोटे होते हैं, जिनमें प्रत्येक तरफ 17 उद्घाटन होते हैं। Jama Masjid के सामने के खुले आंगन में एक फव्वारा है, जिसके केंद्र में एक फव्वारा है। नमाज से पहले होने वाली रस्मों के लिए एम्बुलेंस टैंक लगाया गया है। टैंक के सामने एक मुअज़्ज़िन, जो नमाज के लिए पुकार देता है, के लिए एक सैंडस्टोन मंच है और आंगन में एक दो सुबियां भी हैं। मुख्य मंदिर को 2 हॉलों में विभाजित किया गया है, जो आगे सजावटी स्तंभों के साथ खंडों में विभाजित किया गया है। मस्जिद के फर्श को खूबसूरती से काले पत्थर से सजाया गया है और भक्तों के लिए 899 निशान हैं। 5. Connaught Place. Connaught Place या सीपी, जैसा कि आमतौर पर जाना जाता है, नई Delhi में एक बड़े पैमाने पर वाणिज्यिक और वित्तीय केंद्र है। इस भ्रामक बाजार परिसर में लगभग सभी प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय चेन स्टोर, प्रसिद्ध खाद्य श्रृंखलाएं, रेस्तरां और बार हैं। Connaught Place में देश के सबसे बड़े राष्ट्रीय ध्वज हैं। इस गोलाकार सफेद सफेद रंग की संरचना में दो संकेंद्रित वृत्त होते हैं। आंतरिक घेरे में से एफ तक के ब्लॉक हैं और बाहरी सकल में जी से एन तक ब्लॉक है। Connaught Place Delhi हाउसिंग के कुछ प्रसिद्ध बार और रेस्तरां के जीवंत नाइट लाइफ का अनुभव करने के लिए अंतिम स्थान है। अंधेरे स्थानों के बाद सबसे लोकप्रिय में से एक होने के नाते Delhi की कोई भी यात्रा Connaught Place की यात्रा के बिना पूरी नहीं होती है। Connaught Place को शहर की शीर्ष विरासत इमारतों में से एक माना जाता है। हमेशा लोगों के साथ हलचल और कंपन, यह समकालीन कला दीर्घाओं, प्राचीन सिनेमा जैसे रीगल सिनेमा और खिलौने की दुकानों से भी भरा है। Delhi का पहला आइसक्रीम पार्लर, पहला खिलौना स्टोर और पहली आर्ट गैलरी सभी इस जगह पर खोले गए थे। यह दुबई की तुलना में महंगा 9वां सबसे महंगा कार्यालय बाजार है। बोस्टन और शंघाई शहर, चाहे वह भारतीय हो या पश्चिमी फैशन, खादी के वस्त्र, सामान या विभिन्न भारतीय हस्तशिल्प, यहाँ सब कुछ मिल सकता है। जब यह नाइट लाइफ की बात आती है तो Connaught Place कोई भी नहीं है। एक स्पंदित नाइट लाइफ के साथ धड़कते हुए सीपी शहर के लोगों के बीच एक गर्म पसंदीदा है। यहाँ की नाइट लाइफ जीवंत और ग्लैमरस है। कुछ बार, कैफे और रेस्तरां के असंख्य विकल्प प्रदान करते हैं। राजधानी में कुछ सबसे अधिक होने वाले बार और पब के लिए घर, यह एक विस्तृत श्रृंखला से स्पोर्ट्स बार, लाउंज, रखी बैक बार और पब है। चाहे आप Delhi से हो या सिर्फ घूमने जा रहे हो, आप यहाँ के एक रात के स्वैच्छिक नाइट क्लब से दूर नृत्य कर सकते हैं। Connaught Place सिर्फ Delhi की विविध संस्कृति का अनुभव करने के लिए ही नहीं है, बल्कि प्रमुख शॉपिंग डेस्टिनेशन और मनोरंजन केंद्र भी है। प्रिंस आर्थर के बाद नामित कनौट का पहला ड्यूक, इसे उस समय पोन के मुख्य वास्तुकार रॉबर्ट टोर रसेल द्वारा डिजाइन किया गया था। निर्माण 1931 में पूरा हुआ था। जॉर्जियाई वास्तुकला पर निर्मित यह परिसर इंग्लैंड के बाद शहर में रॉयल क्रिसेंट के समान है। शुरुआत में इसे 172 मीटर ऊंचा बनाने की योजना बनाई गई थी, लेकिन बाद में इसे दो कहानियों में बदल दिया गया।
4. Gurudwara Bangla Sahib. आठवें सिख गुरु Gurudwara Bangla Sahib गुरु हरकृष्ण के साथ अपने जुड़ाव के लिए जाना जाता है, जो Delhi के सबसे प्रमुख धार्मिक स्थलों में से एक है। सभी 24 घंटों के लिए संचालन करना गुरुद्वारा सिखों के बड़े दिल की प्रकृति का एक उदाहरण है। एक ही दिन में 1000 से अधिक लोगों द्वारा सांत्वना के इस स्थान को झुका दिया जाता है। Gurudwara Bangla Sahib के परिसर में एक मुख्य प्रार्थना कक्ष, उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, एक अस्पताल, बाबा बघेल सिंह संग्रहालय और इसके परिसर में एक पुस्तकालय है। इस मंदिर की पवित्रता इसके अंदर पवित्र सरोवर की उपस्थिति से बढ़ती है। सफेद और सुनहरा निर्मित गुरुद्वारा आत्माओं में उच्च है और दूर से भी देखा जा सकता है। यहाँ आने वाले लोगों को कड़ा प्रसाद मिलता है, जो इसके लिए अविश्वसनीय रूप से स्वादिष्ट है और यह पवित्रता और होंठों को नष्ट करने वाले स्वाद का मिश्रण है। इसमें पर्यटकों के लिए यात्री निवास या हाउस भी है। धार्मिक स्थल इतना सुंदर है कि यहाँ तक इसका एक दृश्य आपकी आत्मा को शांति और विश्राम का अनुभव करा सकता है। पाठ और शब्द पवित्र मंत्र जो लगभग 24 घंटे तक चलते हैं, आपको सीधे ईश्वरीय शक्ति से जोड़ता है। पूजा स्थल के रूप में पूजनीय होने के अलावा बंगला साहिब का भवन सिख वास्तुकला का एक शानदार उदाहरण है। पूरी इमारत को नाजुक सफेद संगमरमर से बनाया गया है, जिसमें केंद्रीय गुंबद ठोस सोने की पत्तियों से ढका है। सामने की दीवार जटिल अनुमानित नक्काशी से सुशोभित है और कई छोटे गुंबद भी हैं। निशान साहिब एक विशाल ध्वजा है जो गर्व से गुरुद्वारा का झंडा लहराती है। गुरुद्वारा के मैदान में अपनी सीमाओं के भीतर कई संरचनाएं हैं, जैसे कि एक आर्ट गैलरी, सांप्रदायिक रसोई घर, एक उच्च माध्यमिक विद्यालय और यहाँ तक थके हुए तीर्थयात्रियों के लिए खुद को आराम करने और ताज़ा करने के लिए एक यति निवास। गुरुद्वारा आगंतुकों की सुविधा के लिए एयर कंडीशनिंग, शौचालय और मल्टी पार्किंग स्पेस जैसी सभी सुविधाओं से सुसज्जित है। दिव्य आत्मा के आशीर्वाद के तहत कोई भी भूखा नहीं सोता है। गुरुद्वारा में लंगर हॉल है, जहां सभी को जाति, जाति, लिंग या धर्म की परवाह किए बिना भोजन उपलब्ध कराया जाता है और वो भी बिना किसी शुल्क के। सामुदायिक भोजन 12 बजे पूर्वाह्न 11:45 बजे तक प्रदान किया जाता है और यह उन सभी के लिए खुला है जो इस स्थान पर जाते हैं। आप लंगूर रसोई में मदद करके अपनी सेवाओं को सर्वशक्तिमान को सौंप सकते हैं, जो माना जाता है कि मंदिर में सबसे अधिक प्रार्थना की गई सेवाओं में से एक है। 3. हुमायूं का मकबरा। जैसा कि नाम से पता चलता है, हुमायूं का मकबरा मुगल सम्राट हुमायूं का अंतिम विश्राम स्थल है। Delhi के निजामुद्दीन पूर्व क्षेत्र में स्थित यह भारतीय उपमहाद्वीप में पहला उद्यान मकबरा है। वास्तुकला का यह शानदार टुकड़ा उन कुछ संरचनाओं में से एक है जिन्होंने उस समय इतने बड़े पैमाने पर लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया था। यह शानदार मकबरा एक विशाल अलंकृत मुगल गार्डन के बीच में स्थित है और इसकी सुंदरता केवल सर्दियों के महीनों के दौरान ही बढ़ जाती है। यमुना नदी के किनारे स्थित है। यह मकबरा कई अन्य मुगलों के अवशेषों का भी घर है, जिनमें उनकी पत्नियां, पुत्र और बाद के सम्राट शाहजहां के वंशज, साथ ही कई अन्य मुगल भी शामिल हैं। हुमायूं के मकबरे की संरचना इस्लामिक और फारसी वास्तुकला का मिश्रण है, जिसमें भारतीय शान की भी छटा है। पश्चिम में मुख्य उद्घाटन को सुशोभित करने वाले 6 पक्षीय सितारे मुख्य मकबरे की संरचना पर भी दिखाई देते हैं। हालांकि इसका उपयोग एक पैटर्न वाले गैलेक्टिक प्रतीक के रूप में किया गया है। मस्जिद में सम्राट के प्रिय नाई की कब्र भी है। ग्रेनाइट और लाल बलुआ पत्थर के मलबे से बना मकबरा सफेद संगमरमर का उपयोग आवरण सामग्री के रूप में करता है। इसमें भारतीय इस्लामी वास्तुकला की मुख्य विशेषताएं हैं, जैसे कि जालियां, चौखट और छज्जा। यह 8 मीटर ऊंचा और 12,000 मीटर वर्ग में फैला हुआ छत पर खड़ा है। यह मकबरा 100 से अधिक विशालकाय पत्थरों से भरा हुआ है और संपूर्ण आधार संरचना कुछ ही कदमों की ऊंचाई पर है। 2. स्वामीनारायण Akshardham Mandir.
अक्षरधाम ने दुनिया के सबसे बड़े व्यापक हिंदू मंदिर के रूप में Guinness Book of World Record में अपनी जगह बनाई है। मंदिर के जटिल नक्काशीदार संगमरमर और बलुआ पत्थर की संरचना के निर्माण में दुनिया भर के 8000 से अधिक स्वयंसेवक शामिल थे। भारतीय संस्कृति, आध्यात्मिकता और वास्तुकला का एक प्रतीक स्वामीनारायण Akshardham Mandir 2005 में निर्मित भगवान का निवास स्थान है। यमुना नदी के तट पर चतुराई से बैठे मंदिर में हिंदू धर्म और इसकी पुरानी संस्कृति दिखाई देती है। भगवान स्वामीनारायण को समर्पित मंदिर निस्संदेह चमत्कार का काम है। मंदिर की अविश्वसनीय दीवारों पर कालातीत हिंदू शिक्षाएं और तेजतर्रार भक्ति परंपराएं अपना स्थान पाती हैं। इसके अलावा कॉम्प्लेक्स भारत के सबसे बड़े कदम के लिए एक घर है जो मेसर्जिंग वाटर शो का मेजबान है, एक खुला उद्यान, नारायण सरोवर, विभिन्न अभियान और अनुष्ठान। आध्यात्मिक साधकों के लिए यह परिसर किसी स्वर्ग से कम नहीं है। इसमें 8 अस्थायी रूप से नक्काशीदार मंडप हैं। केंद्रपीठ यानी भगवान स्वामीनारायण की मूर्ति जिसमें 20,000 देवता हैं, भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण व्यक्तित्व और ऋषि भारतीय वास्तुकला परंपराओं और कालातीत आध्यात्मिक विचारों का सार प्रदर्शित करते हैं। 6 नवंबर 2005 को खोला गया मंदिर बैप्स द्वारा निर्मित है। पूर्ण रूप बोचासनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्थान। कॉम्प्लेक्स का मुख्य आकर्षण यानी Akshardham Mandir 141 फुट तक फैला हुआ है। यह 316 फुट तक फैला हुआ है और 356 फुट तक फैला हुआ है। विभिन्न देवताओं, संगीतकारों, नृत्यों, वनस्पतियों और जीवों की छवियों के साथ नक्काशीदार दीवारें और छत महान वास्तुकला का एक काम है। यहाँ का हर विवरण भारतीय सांस्कृतिक पहलुओं के बारे में अधिक बताता है। इसके निर्माण में महर्षि वास्तुकला के सिद्धांतों का सावधानीपूर्वक पालन किया जाता है। इस खूबसूरत मंदिर के निर्माणकर्ताओं ने शिल्पशास्त्रों के मानदंडों का पालन किया है और इसलिए इस महान वास्तुशिल्प टुकड़े के जीवनकाल को अधिकतम करने के लिए स्टील और कंक्रीट का कोई उपयोग नहीं किया है। अक्षरधाम पूरी तरह से राजस्थानी गुलाबी बलुआ पत्थर और इतालवी करारा संगमरमर से बना मंदिर है। इसमें विभिन्न देवताओं, आचार्यों और साधुओं के 20,000 मूर्तियों के साथ 9 गुंबद हैं। 1. India Gate. India Gate के नाम से प्रसिद्ध अखिल भारतीय युद्ध स्मारक नई Delhi में राजपथ के साथ स्थित है। India Gate की भव्य संरचना विस्मयकारी है और इसकी तुलना अक्सर फ्रांस में आर्क डी ट्रायम्फ, मुंबई में गेटवे ऑफ India और रोम में कॉन्स्टेंटाइन के आर्क से की जाती है। यह 42 मीटर लंबा ऐतिहासिक ढांचा है। देश के सबसे बड़े युद्ध स्मारकों में से एक है। India Gate हर साल गणतंत्र दिवस परेड की मेजबानी के लिए भी प्रसिद्ध है। यदि आप प्रथम विश्व युद्ध के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो आपको India Gate की ओर प्रस्थान करना चाहिए। 82,000 भारतीय और ब्रिटिश सैनिकों को समर्पित, जो प्रथम विश्व युद्ध और तीसरे एंग्लो अफगान युद्ध के दौरान मारे गए थे, इस स्मारक में इसकी सतह पर 13,300 सैनिकों के नाम अंकित हैं। India Gate के परिसर में अमर जवान ज्योति भी है, जो कि आर्काइव के ठीक नीचे एक ढाला संरचना है। 1971 में बांग्लादेश मुक्ति युद्ध के बाद निर्मित अमर जवान ज्योति भारत के अनंत अमर सैनिकों का प्रतीक है। 625 मीटर के व्यास के साथ एक हेक्सागोनल परिसर के केंद्र पर स्थित India Gate कुल 3,60,000 मीटर वर्ग का क्षेत्र शामिल है। यह 42 मीटर लंबा है और इसकी चौड़ाई 9.1 मीटर है। यह भरतपुर से एक कम बेस लाल पत्थर पर खड़ा है और फिर चरणों में उगता है। India Gate के शीर्ष पर एक उथले गुंबद के आकार का कटोरा है जो विशेष अवसरों पर तेल जलाने से शायद ही भरा जाता है। लगभग 150 मीटर की दूरी पर शानदार India Gate के ठीक पीछे एक छतरी जैसी संरचना है। India Gate के आर्च के दोनों किनारों पर India को ऊपरी मामलों में अंकित किया गया है, जिसके दोनों ओर MCMXIV 1914 और MCMXIX 1919 हैं। शब्द भारत के नीचे ऊपरी अक्षरों में अंकित है। फ्रांस और फ्लैंडर्स, मेसोपोटामिया और फारस, पूर्वी अफ्रीका, गैलीपोली में और कहीं और गिने चुने पूर्वजों की पवित्र स्मृति में, जिनके नाम यहाँ दर्ज हैं या जो भारत में गिरे हैं या जो मारे गए हैं, उन भारतीय सेनाओं के मृतकों को सम्मानित किया जाता है उत्तर पश्चिम सीमांत और तीसरे अफगान युद्ध के दौरान।